बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। honda city 2021 की price, advance tax, booking procedure और बुकिंग के लिए एडवांस अमाउंट के बारे में इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। honda city manual 1.2 की प्राइस छब्बीस लाख पंद्रह हज़ार रुपये और advance tax Filer के लिए पच्चीस हज़ार रुपये है। Non filer के लिए advance tax fifty thousand है और टोटल एक्स शोरूम जो Filer के लिए प्राइस है वो छब्बीस लाख और चालीस हज़ार रुपये हैं। इसके बाद हम honda city C V T one point two की बात अगर करें तो उसकी प्राइस अट्ठाईस लाख पंद्रह हज़ार रुपये, advance tax Filer के लिए पच्चीस हज़ार और Non filer के लिए पचास हज़ार रुपये है। इस तरह इसकी एक्स शोरूम प्राइस अट्ठाईस लाख चालीस हज़ार रुपये। honda city 1.5 उनतीस लाख पंद्रह हज़ार रुपये प्राइस है इसकी। advance tax Filer के लिए फिफ्टी थाउजेंड है और Non filer के लिए एक लाख रुपये हैं। तो इस तरह एक्स शोरूम प्राइस जो है गाड़ी की उनतीस लाख और पैंसठ हज़ार रुपये बनती है। honda city 1.5 aspire manual की अगर बात की जाए तो इसकी टोटल प्राइस तीस लाख पैंतीस हज़ार रुपये है। advance tax उसी तरह Filer के लिए फिफ्टी थाउजेंड और Non filer के लिए वन लाख है। एक्स शोरूम प्राइस इसकी तीस लाख पचासी हज़ार बनती है। और honda city 1.5 aspire C V T यानी ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में गाड़ी की प्राइस इकतीस लाख नब्बे हज़ार और Filer का advance tax fifty thousand, non filer के लिए एक लाख और एक्स शोरूम प्राइस जो टोटल है वो बत्तीस लाख चालीस हज़ार रुपये बनती है। इसके बाद हम honda city के booking procedure की बात कर लेते हैं कि आप किस प्रोसीजर से अपनी गाड़ी बुक करवा सकते हैं। बुकिंग के लिए जो आपको advance payment Honda Atlas cars Pakistan limited को देनी है वो दस लाख रुपए है अगर आप 1.2 वर्जन की बुकिंग करवा रहे हैं। अगर आप 1.5 वर्जन की बुकिंग करवाते हैं तो उसकी एडवांस अमाउंट जो आपने पे ऑर्डर बनवाना है वो बारह लाख रुपए का है। ये पार्शल पेमेंट करके आप अपनी गाड़ी बुक करवा सकते हैं। इसके बाद delivery time जो कि मुख्तलिफ टाइम पे वेरी करेगा, इस वक्त एक एक्सपेक्टेड जो delivery time दिया जा रहा है वो सी वी टी वर्जन के लिए फरवरी 2022 और मैनुअल के लिए दिसंबर 2021 है। ये delivery time मुख्तलिफ़ औक़ात में वेरी कर सकता है, कम हो सकता है, ज़्यादा हो सकता है एज़ पर बुकिंग क्वांटिटी।
तो ये मुकम्मल बुकिंग का प्रोसीजर था। इसके अलावा एक और बात कि 1.5 में एक स्टैंडर्ड वर्जन है जो कि सिर्फ सीवीटी में है, वो नॉन अस्पायर है। उसकी जो प्राइस है वो उनतीस लाख पंद्रह हज़ार रुपये और उसका Filer का advance उसी तरह फिफ्टी थाउजेंड और Non filer का एक लाख रुपये है। इस स्टैंडर्ड वर्जन के अलावा मैनुअल वर्जन 1.5 में स्टैंडर्ड में अवेलेबल नहीं है।